इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक हैं डॉक्टर इंदु बाला राजमल बापना, भव्या मनीष पुरोहित, प्रेक्षा अनिकेत दांगी, Divya Harshit Bapna, Trishika Dhruvika Dhruvish, Nimbus education, IIT JEE NEET academy, AIO sports, Shantidhara Sansthan.
या हम सभी अपने जीवन में सुख और गुणों की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। नीति कहती है कि हमको जहाँ फोकस करना चाहिए लाइफ में, वहाँ हम फोकस नहीं करते, इसलिए जो हमें प्राप्त करना है वो हमें प्राप्त नहीं होता। छोटा बच्चा हो स्कूल में पढ़ने वाला, या एक व्यापारी हो जो व्यापार करता हो, बिजनेस करता हो, पैसे कमाता हो, या एक घर पे रहने वाली माँ हो जो घर पे खाना बनाती है, सबके साथ एक ही बात है कि जो आप फोकस नहीं कर रहे हो और फोकस ना करवाने के कारण आप जो प्राप्त करना चाहते हो मिलता नहीं। जैसे किसी ने बिजनेस किया और अगर वो बिजनेस पर जितने समय बिजनेस कर रहा है और बिजनेस में अगर वो ध्यान देता है डीपली, उसका फोकस बिजनेस पर हो, प्रॉफिट डबल होता है। बच्चे अगर पढ़ाई कर रहे हैं और फोकस पढ़ाई में है तो पढ़ाई डबल होती है, और अगर फोकस नहीं है प्रॉपर तो कुछ नहीं होता। इसलिए फोकस आपके वर्क पर फोकस होना चाहिए। अगर आप अपने वर्क पर फोकस करते हो, मेरा मानना है कि मनुष्य ऐसा प्राणी जिसके पास बुद्धि बाहुल्य है, और उन मनुष्यों में भी जो इंडियंस हैं उनके दिमाग का कोई तोड़ नहीं है। एक एक भारतीय इंडियन अपने आप में एक स्वयं में यूनिवर्सिटी है, स्वयं में एक बिजनेस की बहुत बड़ी संस्था है, लेकिन फोकस नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए सफलता नहीं मिल पा रही। आज की नीति कह रही है कि अगर आप भी चाहते हैं कि सारी दुनिया आपकी बातें करे, कितना अच्छा लगता है जब आपको पीठ पीछे सुनने मिले कि लोग आपके बारे में कितना अच्छा कहते हैं, कि हम आपको सुनते हैं, हम आपको देखते हैं, हम बहुत पसंद करते हैं, कितना अच्छा लगता है। अगर आप भी चाहते हैं कि सारी दुनिया आपकी बातें करे, तो आपको सब कुछ छोड़ करके अपने काम और अपने व्यक्तित्व, इन दो चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। एक तो अपने व्यक्तित्व का निर्माण और दूसरा अपने काम में फोकस। अगर आपने अपने काम में फोकस किया है, मुझे नहीं लगता कि कोई भी चीज़ आपके लिए बड़ी होगी। कोई भी चीज़ बड़ी नहीं है। साल भर कितने ही बच्चे को पढ़ाओ आप, पढ़ता वो एग्जाम के पाँच दिन पहले ही है। अथवा जो लोग भी पास आउट हो चुके हैं उनके साथ भी यही है, करते वो आखिरी के पाँच छः दिन में ही है। क्यों? क्योंकि उतने समय वर्कलोड आता है। अगर इतना आपको पहले मालूम चल जाए तो क्या बात।
मैं एक बार सोच रहा था कि जो दिमाग या जो इच्छाएं बिजनेस के लिए, नौकरी के लिए 30-35 साल की उम्र में जो दिमाग चलता है बिजनेस के लिए, अगर वही दिमाग 15 से 20 साल में चलने लगे तो वो व्यक्ति कितना ऊंचा पहुंच जाएगा। जो भी बड़े व्यापारी बने हुए हैं या अच्छे पास आउट हुए हैं, स्कॉलर्स हुए हैं, टॉपर्स हुए हैं, ये अपनी ज़िंदगी की जो बुद्धि है उनकी, उस बुद्धि से वो 10 साल पहले चलते हैं, तभी वो वहाँ तक अचीव कर सकते हैं। नहीं तो अचीव कैसे करेंगे? और वो अगर आपको अचीव करना है तो आपको अपने काम में फोकस करना पड़ेगा। Focus on your work, focus on your nature and focus on your attitude. तीन जगह फोकस करना आपको, अपने वर्क पर, अपने एटीट्यूड पर और तीसरी बात अपने नेचर पर, अपने बिहेवियर पर। अगर आपने तीन जगह फोकस किया है, दुनिया का हर व्यक्ति आपको चाहेगा। आज का समय ऐसा आ गया है कि हर कोई आपको अपने नजरिए नजरिए से देखता है, हर कोई चाहता है कि आप उसके हिसाब से जियो, और ये तो बड़ा मुश्किल है क्योंकि हर कोई अपने हिसाब से जीता है। तो क्या किया जाए? तो ऐसा नेचर बनाया जाए कि हर किसी को लगे कि ये हमारे अनुसार जी रहा है, लेकिन जीना आप अपने अनुसार। बहुत कठिन है लेकिन बहुत आवश्यक अंग है जीवन का। कहते हैं कि अपने व्यक्तित्व का निर्माण जिसने कर लिया है, दुनिया उसके पीछे पीछे घूमती है। अगर आप चाहते हो कि आप टॉप पर हो, शीर्ष पर हो, या सामने पहाड़ है एक, अगर आप चाहते हो कि आप उस टॉप पर हो, शीर्ष पर हो किसी भी चीज़ के, तो आपको अपने वर्क पर फोकस करना पड़ेगा डेडिकेशन के साथ। कितना परसेंट आप डेडिकेशन दे रहे हो अपने वर्क पर, उतना आपको परसेंटेज रिटर्न मिलेगा। जैसे किसी माँ ने रबड़ी बनाई और उसने फोकस उसी पर किया है, वो दूध में उसने समय पर चीनी डाली है, समय पर उसने चम्मच घुमाई है, उतनी आंच रखी है, वैसी कढ़ाई रखी है। अगर उसने अपने उस काम पर फोकस किया है तो वो दूध जो पचास साठ रुपये लीटर था वो पाँच सौ रुपये किलो भी बिकता है। वही राबड़ी पाँच सौ रुपये किलो बिकती है। क्यों? क्योंकि उसको डेडिकेशन के साथ तैयार किया गया है। जितना परसेंटेज आपका डेडिकेशन का है अपने वर्क पर, जितना परसेंट आपका फोकस आपके वर्क पर है, रिटर्न भी उतना ही मिलेगा, उतना ही रिटर्न मिलेगा, उससे ज़्यादा रिटर्न नहीं मिलने वाला। भूल जाओ। आप सोचो कि कम मेहनत में ज़्यादा रिटर्न मिल जाए, वो नहीं मिलेगा। वो मिलेगा कब? जितना आप परसेंटेज दोगे। जो जब ये घर में रहने वाली माताएं रोटी बनाती हैं, अगर तवे से रोटी जल्दी उतार ली गई तो कच्ची रह जाएगी, सही है, और ज़्यादा देर रखी रहने दी तो जल जाएगी। तो मतलब दोनों अवस्थाएं दोनों चीज़ें गड़बड़ हो जाएंगी, तो उतने समय तक तो रखना पड़ेगा। अगर आप चाहते हो कि पढ़ाई में आप टॉप मोस्ट में हो, बिजनेस में आप टॉप मोस्ट में हो, आपको फोकस करना पड़ेगा। लेकिन अब समय बदल गया है। लोग खोलते हैं इंस्टाग्राम, देखते हैं महाराज को और चले जाते हैं कहीं और। वो जो सोशल मीडिया आ गया है वो आपको खा रहा है। उपयोग सही करते तो ठीक था, सोनोग्राफी की मशीन के जैसे आपने सही उपयोग नहीं किया तो आज वो बच्चों को मारने में काम आ रही है, जबकि वो मशीन बनाई गई थी इसलिए ताकि कोई अगर बच्चा गर्भ में बीमार हो तो उसको बचा सके, उसको स्वस्थ कर सके। ऐसी जो आपके पास फ़ोन है, फ़ोन में फोकस रहने के कारण बिजनेस से आपका फोकस हट चुका है। कई पत्नी आके मुझसे बोल के गई कि बोले महाराज जी हमारे पतिदेव दिन भर फ़ोन में घुसे रहते हैं, कभी ये गेम कभी वो गेम, हमारे बच्चे ऐसा करते हैं। बोले आप इनको बोल दो कि त्याग कर दें, फ़ोन ना चलाएं। तो मैं पूछता हूँ कि आप चलाते हो? बोले हाँ। अब आप एक घंटे चलाओगे तो बेटा दस मिनट तो चलाएगा, आप अगर एक मिनट चलाओगे तो बेटा तो देखेगा ज़रूर। तो चेंज आपको अपने अंदर लाना पड़ेगा। अपने वर्क पर फोकस करोगे तो आपको देख करके लोग भी आपके अपने वर्क में फोकस करेंगे। एक बात मैंने लिखी थी कि जिसका सिक्का चलता है दुनिया भी उसके पीछे चलती है। जिसका सिक्का चलता है दुनिया उसके पीछे चलती है। और आप चाहते हो कि आपका सिक्का चले तो आपको डेडिकेशन से अपना काम करना चाहिए। जो व्यक्ति किसी काम का नहीं था, जिसको कोई पूछता नहीं था, वही देश का प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति बन जाए, मुख्यमंत्री बन जाए। जिसको कोई पूछता नहीं था उसको लोग पूछेंगे। आप चाहते हो कि लोग आपको चाहें, दुनिया आपके पीछे चले, तो आपको अपना सिक्का चलाना पड़ेगा। तो जो जितना डेडिकेशन से काम करता है, जो अपने व्यक्तित्व का निर्माण करता है, वो शीर्ष पर जाता है। और जो शीर्ष पर जाता है उसका सिक्का चलता है, और जिसका सिक्का चलता है दुनिया उसके पीछे चलती है। दुनिया उसके पीछे चलती है। आप लीडर बनना चाहते हो, करना तो पड़ेगा। आप सोचो कि बैठे बैठे मिल जाए तो नहीं होता। एक कहावत आती है कि कौवा उड़ रहा था और कौवा उड़ते उड़ते नीचे घर के नीचे से निकला, उसने मुंह खोला और ऊपर से किशमिश गिर गई। तो ऐसा किस किस कौवे के साथ होगा? किसी एक बिरले के साथ होगा। ऐसी जो साढ़े कौवे हैं, अपने आप को साड़ा मान रहे हैं, मैं बड़ा ज्ञानी हूँ, मैं सब कर लूंगा, नहीं कर पाओगे आप, नहीं कर पाओगे आप। अगर आपको करना है तो फोकस तो करना पड़ेगा अपने व्यक्तित्व के निर्माण पर। वो व्यक्तित्व आपके नेचर, आपके एटीट्यूड से बनता है। आपका नेचर कैसा है, आपका एटीट्यूड कैसा है, उससे आपके व्यक्तित्व का निर्माण होगा। और नेचर अच्छा नहीं है, व्यक्तित्व अच्छा नहीं है, कितना ही काम कर लो, घर के लोग भी पसंद करना बंद कर देंगे।
जो चाहता है आपको वो भी चाहना बंद करेगा। या एटीट्यूड से मतलब ईगो नहीं है, एटीट्यूड से मतलब आपका दृष्टिकोण, आपका नजरिया है, आपका नजरिया कैसा है, वो बात यहाँ समझना। आ, मेरा तो ये मानना है कि काबिल बनो, काबिल बनो, दुनिया और कामयाबी झक मार के आपके पीछे घूमेगी। अपने व्यक्तित्व का निर्माण करो, काबिल बनो, दुनिया जितनी दुनिया आपको दिख रही, जो लोग लोग दिख रहे हैं, चाहे वो हो या सफलता हो, कामयाबी हो, सक्सेस हो, वो आपके पीछे झक मार के सिर झुका के चलेगी। दुनिया उसी के पीछे चलती है जिसका सिक्का चलता है। आप तो काबिल बने, दुनिया और कामयाबी झक मार के आपके पीछे चलेगी, ऐसा विचार करना। शेष आगे देखेंगे। भगवान महावीर स्वामी की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे डॉक्टर इंदु बाला राजमल बापना, भव्या मनीष पुरोहित, प्रेक्षा अनिकेत दांगी, दिव्या हर्षित बापना, Trishika Dhruvika Dhruvish, Nimbus education, IIT, JEE, NEET academy, AIO sports, Shantidhara Sansthan.